नमस्कार दोस्तों, ambey services चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। और आज की हमारी वीडियो है कि कुछ हमारी फ्रेंचाइजी है जिन्होंने मुझसे ये रिक्वेस्ट किया कि हम अमेज़न के साथ जुड़कर कैसे काम कर सकते हैं या फिर उनका डिलीवरी पॉइंट कैसे ले सकते हैं। तो उसके बारे में हमने आज ये वीडियो बनाया हुआ है और कोशिश किया है कि आपको अच्छे से मैं समझा सकूँ। हालांकि आप लोगों ने तो मेरे वीडियो को बहुत बार देखा है, बार बार देखते ही हैं, पर आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तो मेरा रिक्वेस्ट है कि कृपया मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर किया करें, जिससे मुझे भी लगे कि हाँ मेरा बनाया हुआ है या फिर मैंने जो मेहनत किया वो आपके प्रति जो है आ, मेरा सफल रहा है। तो कृपया मेरा निवेदन है कि मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। और आज अब मैं आपको बताऊंगा कि आप अमेज़न के साथ पैसा लगा करके अच्छी खासी मोटी इनकम भी कर सकते हैं, या तो फिर आप बिना पैसा लगाए भी कैसे आप अमेज़न से पैसा कमा सकते हैं। तो जो अमेज़न की डिलीवरी पॉइंट होती है, जैसे कि आप बड़े-बड़े शहरों में देखे होंगे कि आपके पास बड़ी-बड़ी गाड़ियां आती हैं, ट्रकें आती हैं, जो अमेज़न का सामान एक डिलीवरी पॉइंट पे, हब पे जो है वहाँ पॉइंट पे रखती हैं और फिर वहाँ से आ, या तो वो सामान जो भी पार्सल है आपका वो बाइक के थ्रू या तो फिर वैन, वैन के थ्रू, अगर छोटा सामान है तो वो बाइक के थ्रू चला जाता है, अगर ज़्यादा बड़ा सामान है या रिक्शा है तो उसमें लॉजिस्टिक के टाइप का सामान बड़े-बड़े पार्सल आ, जाते हैं और जिसमें अच्छी खासी पार्सल पे इनकम भी हो जाती है, कमीशन अच्छा बन जाता है। जितना बड़ा पार्सल होता है उतना ही अच्छा कमीशन होता है। तो जो अमेज़न का जो डिलीवरी पॉइंट है वो अगर आपको लेना चाहते हैं तो लॉजिस्टिक अमेज़न डॉट इन पे जो है आपको वेबसाइट पे जो है आना है और यहाँ पे आप देखेंगे कि क्या-क्या ज़रूरतें हैं, क्या-क्या रिक्वायरमेंट है, जिससे आप जो है लॉजिस्टिक अमेज़न डिलीवरी पार्टनर का जो है आप जो है एप्लीकेशन फॉर्म डाल सकते हैं। तो जैसे यहाँ पे अमेज़न ने ये कहा है कि आप अपने शहर में लॉजिस्टिक का ले सकते हैं। इनकेस अगर आपके एरिया में, आपके नियरेस्ट आप जहाँ लेना चाहते हैं आ, उसके कम से कम 10 किलोमीटर के रेंज में अगर कोई नियरेस्ट में आ गया है आ, आपका अमेज़न का लोकेशन हब, तो वहाँ पे आपको फ्रेंचाइजी नहीं मिलेगी लोकेशन की। इनकेस अगर आपके दस किलोमीटर के बाद अगर आप लेना चाहें और अच्छा एरिया कवर कर सकें आप अमेज़न का, तो आ, वो ज़्यादा सही रहेगा। और इसमें आपको सबसे अच्छी बात यह है कि ना तो सेलिंग करना है आपको, ना कुछ करना है, अमेज़न खुद सेलिंग करता है। आपको सिर्फ और सिर्फ आपको फोकस करना है अपने डिलीवरी पे। तो यहाँ पे जो इन्वेस्टमेंट का जो प्लान है वो अमेज़न का एडवांटेज जो है कि लो इन्वेस्टमेंट है। ये कम से कम जो है छोटा डेढ़ लाख रुपए से आप जो है अमेज़न का जो डिलीवरी पॉइंट है फ्रेंचाइजी वो ले सकते हैं। बड़े से एक स्क्वायर फुट का एरिया चाहिए, आ, कम से कम आपके हिसाब से आ, 2000 या 1500 स्क्वायर फुट एरिया चाहिए जिसमें अमेज़न का सारा सामान रखा जा सके। और आपके पास जैसे इनका कहना है कि एक लाख <coughs> पचास हज़ार रुपये जो है आप इन्वेस्ट करेंगे सिक्योरिटी मनी के तौर पे इनके पास में, और छः से सात लाख आठ लाख रुपए का जो है इनके यहाँ फ्लोटिंग रहता है, मतलब ये पैसा आपके यहाँ रहेगा लिक्विड। कहने का मतलब ये है कि जो भी आपका कमीशन बनेगा वो एक ऑन एक टाइम के बाद ही मिलेगा। तो छः सात लाख आठ लाख रुपए वो फंसना ही फंसना है। वो जब निकलेगा एक टाइम आपका पीरियड कंप्लीट होगा, उस टाइम जब आपका एक पे आउट बनेगा तो उस टाइम ये अमेज़ॉन आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र करेगी। और कहना इनका ये भी है कि कम से कम आपके पास पंद्रह से बीस वैन होनी चाहिए, कुछ बाइक डिलीवरी पार्टनर होने चाहिए जिसको जो बाइक डिलीवरी जो अपने लोकल एरिया में पार्सल को डिलीवर कर सके। तो बीस वैन आप या तो हायर कर लीजिए अपने आसपास से आ, या किसी से पर डे के हिसाब से भी आप ले सकते हैं। तो हालांकि ये तो बिजनेस जो है इन्वेस्टमेंट प्लान है जिसमें आपको पैसा लगाना पड़ सकता है। अगर आपको लगता है कि नहीं मैं कैपेबल हूँ और इसको कर सकता हूँ तो आप प्लीज़ अप्लाई नाउ पे करेंगे, वहाँ फॉर्म आएगा, फॉर्म भरने के बाद सारा चीज़ें कंप्लीट करके आपको एक अमेज़ॉन मेल भेजेगा। मेल के बाद आप खुद खुद से वो आ, आपको कांटेक्ट करेगा और आपके एरिया में आएगा। लेकिन मेरा जो कंसर्न ये है कि आ, आप अमेज़ॉन से बिना पैसे लगाए हुए भी कैसे कमा सकते हैं। कुछ लोगों के पास पैसा नहीं होता है और वो भी इनकम करना चाहते हैं, तो उनको इनकम करने के लिए किसी के पैसे की कोई ज़रूरत नहीं है। और जैसा कि आपको पता ही है कि एक अमेज़ॉन आपके यहाँ भी सामान डिलीवरी करता ही है। आपको भी ये चीज़ें पता है कि अगर आप कोई चीज़ अमेज़ॉन से मंगाते हैं तो आपके गली मोहल्ले में आकर के अमेज़ॉन का पार्टनर जो है कॉल करता है और वो आपको सामान डिलीवर करता है। तो उनको जब अमेज़ॉन की तरफ से कुछ कमीशन मिलता है तभी वो इतना इंटरेस्ट दिखाते हैं, नहीं तो वो कोई काम नहीं करते हैं। तो <clears throat> इसमें क्या क्या रिक्वायरमेंट होती है वो सारी चीज़ें मैं बताऊंगा। यहाँ पर अर्निंग मैटर जो है वो मन घंटे का अगर आप देखेंगे एक घंटे में आप एक सौ बीस रुपये से लेकर के एक सौ चालीस रुपये आराम से आप कमा सकते हैं। और डेली का कम से कम आठ सौ नौ सौ रुपये लोग कमा लेते हैं। अगर तीस के तीसों दिन अगर आप कंटिन्यू यही काम आप कर रहे हैं तो ये मान के चलिए कि महीने में सत्ताईस तीस हज़ार रुपये आराम से आप कमा सकते हैं और इसमें आपको एक रुपया लगाना भी नहीं है। तो <clears throat> इसमें आ, इसको अप्लाई करने के लिए सबसे पहले आपको जो है अमेज़ॉन का जो फ्लेक्स वाला आ, है डाउनलोड करने के लिए ऐप, उसको डाउनलोड करना है, download the Amazon flex app. तो यहाँ से आपको डाउनलोड करना है। मैंने ऑलरेडी डाउनलोड करके रखा हुआ है जस्ट अभी।
चलिए हम लोगों ने ऐप जो है डाउनलोड कर लिया है। अब हम इसमें ऐप में जो है साइन आउट सिंगिंग करेंगे। तो अपना ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल करके जो है हम इसमें लॉगिन कर लेते हैं। लॉगिन करने के बाद आपको सारे जो भी current location, camera access, photo state जो लिखा हुआ है, ये सारे परमिशन को हमें अलाउ करना पड़ेगा। एक एक करके हम सबको अलाउ कर देते हैं और उसके बाद एक नया पेज खुल करके आएगा जिसमें आपसे पूछा पूछा जाएगा कि आपके पास व्हीकल है कि नहीं है। तो अगर आप डिलीवरी का काम करना चाहते हैं तो आपके पास एक अपना व्हीकल होना चाहिए, चाहे वो फोर व्हीलर हो या फिर मोटरसाइकिल टू व्हीलर हो, लेकिन ये चीज़ें होनी बहुत ज़रूरी हैं। ऑटो रिक्शा है या फिर सेडान है तो उनसे भी आप जो है अपना अमेज़न का पार्सल जो है आप पहुंचा सकते हैं। इनके लिए बड़े बड़े पार्सल मिलेंगे जिनमें अच्छा खासा मोटा इनकम कमाई का हो जरिया मिल जाता है। तो छोटे पार्सल पे कम पैसे का इनकम होता है, बड़े पार्सल पे ज़्यादा पैसे का इनकम होता है। पर इसमें पंद्रह रुपये से लेकर के तीस रुपये जो है छोटे पार्सल पे मिलता है पर डिलीवरी पे, जिसमें तेल वगैरह सब कुछ आपको उसी पैसे में मिलता है। अलग से कंपनी कोई भी पैसा नहीं देगी इसमें। तो आ, इसको जो है हम मोटरसाइकिल पे आ, करने के बाद जो है नेक्स्ट करेंगे प्रोसीड, और उसके बाद जो है रीजन सेलेक्ट करेंगे। रीजन हमारा कौन सा है, सपोज डेट मान लीजिए कि मैं आपको दिखाने के लिए आ, जो है वो उत्तर लखनऊ का उत्तर प्रदेश सेलेक्ट करता हूँ। देन उसके बाद अब आपसे पूछेगा कि आपकी 18 साल उम्र होनी चाहिए और 20 years three wheeler and four wheeler जो है बीस प्लस ईयर होना चाहिए थ्री व्हीलर और फोर व्हीलर के लिए। और आपके पास एक जो है वैलिड ड्राइविंग लाइसेंस ज़रूर होना चाहिए, सेविंग अकाउंट या फिर करंट अकाउंट ज़रूर होना चाहिए आपके पास में, जिसमें आपका कमीशन आएगा। और परमानेंट अकाउंट नंबर यानी पैन, ये आ, आपका होना बहुत ज़रूरी है। तो पैन को परमानेंट अकाउंट नंबर ही आ, कहते हैं। तो चलिए इस पे आगे हम जो है प्रोसीड करेंगे। और ये सब चीज़ें होना बहुत ज़रूरी है आपके लिए, क्योंकि इसके बगैर जो है आप अगर 18 साल उम्र नहीं होगी और आपका पैन कार्ड नहीं होगा तो ये चीज़ें नहीं कर सकते हैं। तो आप हम एग्रीमेंट जो है आ, टिक मार्क करेंगे और उसके बाद जो है एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू पे प्रेस कर देंगे। आ, प्रेस करने के बाद आपका लीगल नेम क्या होगा वो आप अपना भरेंगे और अपना एड्रेस भरेंगे, फुल एड्रेस जहां आप रहते हैं वहां का एड्रेस भरेंगे, रीजन सेलेक्ट, स्टेट सेलेक्ट करेंगे, पिन कोड भरेंगे और देन उसके बाद मोबाइल नंबर सपोज दैट आप भर देते हैं तो आपका आता है फिर जीएसटी इन्फॉर्मेशन। अगर आप इंडिविजुअल करना चाहते हैं तो आपको ऐसे ही इस बॉक्स को छोड़ देता है, छोड़ देना है। अगर आपको लगता है कि नहीं आ, मेरे पास जीएसटी है, जीएसटी के थ्रू करना चाहता हूँ तो आप इसमें जीएसटी नंबर भी भर सकते हैं। तो ये चीज़ें ऐसे ही छोड़ देनी है आपको जीएसटी वाली इंडिविजुअल करने के लिए। आप कंटिन्यू जो है टिक मार्क करके इंश्योरेंस को आगे कर लेंगे, इंश्योरेंस ले लेंगे आप, फिर टैक्स पे करेंगे। टैक्स में अपना जो है प्रोवाइड योर पैन नंबर, अपना पैन नंबर भरेंगे और सबमिट कर देंगे। एग्जिट एग्जिट विदाउट सेविंग भी हो सकता है। तो इस तरीके से पैन इन्फॉर्मेशन आपका आ जाएगा और एग्जिट इंटरव्यू पे कर देंगे।
अब उसके बाद आपका आता है पेमेंट। पेमेंट को जब आप सेलेक्ट करेंगे तो आपका किस हफ्ते में कौन से लास्ट में, मतलब आपका जो भी हफ्ते का लास्ट डे होगा उस दिन उस उस डे को जो है आपके अकाउंट में आ जाएगा। कोई भी आप एक दिन सेलेक्ट कर लीजिए, उसमें आपका हफ्ते के लास्ट डे पे आपका जो है कमीशन आ जाएगा। उसके बाद आपका अकाउंट होल्डर नेम देना है यहाँ पर। उसके बाद अकाउंट नंबर होल्डर अपना नेम जो भी है आपका, जैसे जिस अकाउंट में कमीशन लेना उसका भरे। अगर अकाउंट सेलेक्ट करें, सेविंग और करंट, आईएफएससी कोड डालें, अकाउंट नंबर डालें, कंफर्म फिर अकाउंट नंबर डालें अपना, और उसके बाद जो है सबमिट कर दें। देन उसके बाद वीडियो की बारी आती है। वीडियो में आपको स्टार्ट करना है, जितने भी सारे वीडियो हैं उन सभी को स्टार्ट पे क्लिक करके प्ले कर लेना है। जितने जितने टाइम का है, ये ट्रेनिंग का वीडियो होता है जिसको आप देख करके अमेज़ॉन का ट्रेनिंग ले सकते हैं कि आपको इस तरीके से कोरियर करना है। तो जैसे ही आप सारे वीडियो को देख लेंगे तो ऐसे यस का मार्क आ जाएगा। देन उसके बाद जो है ग्रीन में और उसको सबमिट कर देना है। सबमिट करते ही आपका अब आएगा driving licence verification. Driving licence जो है आप अपना वेरिफिकेशन करेंगे। ऑलरेडी आप जो है आ, अपना ड्राइविंग लाइसेंस फ़ोटो क्लिक करके फ़ोन में रखे रहें। Aadhaar card sorry back and front का डीएल आपका ज़रूर होना चाहिए। इनकेस अगर आपका डीएल आगे और पीछे का एड्रेस अगर नहीं मैच करता तो आपका एप्लीकेशन जो है रिजेक्ट भी हो सकता है। देन उसके बाद आपका डेट ऑफ बर्थ भरिए, ड्राइविंग लाइसेंस नंबर भरिए, स्टेट नंबर भरिए, एक्सपायरी डेट ज़रूर आपको भरनी है लाइसेंस की कि कब आपका एक्सपायर होगा ड्राइविंग लाइसेंस। देन उसके बाद उसको सबमिट कर देना है और सबमिट करने के बाद आपका ये चीज़ें सारी चीज़ें कंप्लीट हो।